हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने परिवार Maths Vatika में। दोस्तों मैं हूं रुपेश यादव। आज के क्लास में हम लोग देखेंगे इस तरह के क्वेश्चन को सोल्व करने का बहुत ही बेहतरीन ट्रिक, तो बने रहिएगा क्लास के अंत तक। देखिएगा यहाँ पे क्वेश्चन क्या बोला है, दो सौ छप्पन के कितने गुणनखंड पूर्ण वर्ग है, यानी हमें यहाँ पे बताना है दो सौ छप्पन को काटने वाली वैसी कितनी संख्याएं हैं जो कि आपका पूर्ण वर्ग है, यानी कि परफेक्ट स्क्वायर है। इसको एक छोटे क्वेश्चन के माध्यम से समझते हैं। जैसे मान लीजिए हमसे यह पूछा जाए कि चौबीस के ऐसे कितने गुणनखंड है जो पूर्ण वर्ग है। गुणनखंड का मतलब होता है इसको काटने वाली संख्या। तो सबसे पहले हम लोग यह निकालते हैं कि चौबीस के कितने गुणनखंड है। तो देखिए चौबीस का गुणनखंड कौन होगा जो चौबीस को काटेगा, तो एक चौबीस को काटेगा, एक तो दुनिया के किसी भी संख्या को काटता है, तो चौबीस को काटने वाला संख्या एक होगा, दो होगा, तीन भी इसको काटेगा, चार भी काटेगा, पाँच नहीं काटेगा, फिर छः हो जाएगा। छः के बाद आठ और आठ के बाद आपका बारह और बारह के बाद डायरेक्ट चौबीस है जो कि आपको चौबीस को काटेगा। ठीक है, हम यहाँ पे देख रहे हैं एक छोटे से नंबर से इस कॉन्सेप्ट को सीख रहे हैं। चौबीस को काटने वाली यहाँ पे सभी संख्या हम लिख दिए हैं। अगर हम आपसे यह पूछे कि चौबीस को काटने वाली ऐसी कितनी संख्याएं हैं जो कि पूर्ण वर्ग है, तो इसमें से पूर्ण वर्ग संख्या को पहचानिए। तो एक पूर्ण वर्ग है। पूर्ण वर्ग संख्या किसको बोलते हैं? जो नंबर किसी के स्क्वायर करने पर आता है, जैसे एक के स्क्वायर करने पर एक आता है तो एक पूर्ण वर्ग संख्या है। दो के स्क्वायर करने पर चार आता है तो चार पूर्ण वर्ग संख्या है, जो नंबर किसी के स्क्वायर करने पर आता हो। तीन का जब आप स्क्वायर करिएगा तो नौ आता है, तो नौ आपका पूर्ण वर्ग संख्या है। छत्तीस पूर्ण वर्ग संख्या है, उनचास पूर्ण वर्ग संख्या है। आप इस बात को ऐसे भी कह सकते हैं कि जिस संख्या का वर्गमूल जो है वह पूर्णांक में निकले, जैसे छत्तीस का वर्गमूल छः होगा, उनचास का वर्गमूल सात होगा, ऐसे नंबर को हम लोग बोलते हैं पूर्ण वर्ग संख्या। तो यहाँ हमें क्या चुनना है, चौबीस को काटने वाली वैसी संख्या जो पूर्ण वर्ग है, तो एक तो एक हो जाएगा। फिर देखिए चार भी पूर्ण वर्ग संख्या है, चार के अलावा इधर देखिए छः आठ बारह चौबीस में से कोई भी पूर्ण वर्ग नहीं है। तो चौबीस को काटने वाला ऐसा कितना नंबर है जो कि पूर्ण वर्ग है, तो हमारा आंसर हो जाएगा एक और एक दो। उसी तरह से अगर हम आपसे पूछे कि भाई सोलह को काटने वाली ऐसी कितनी संख्याएं हैं जो कि पूर्ण वर्ग है, तो सोलह को एक भी काटेगा, दो भी, चार भी, इसके अलावा आठ और सोलह, यह सभी नंबर है जो कि सोलह को काटेगा। इसमें से पूर्ण वर्ग कौन कौन है, तो पूर्ण वर्ग आपका एक हो जाएगा, चार हो जाएगा और सोलह हो जाएगा। इसका मतलब सोलह को काटने वाली वैसी संख्याएं जो कि पूर्ण वर्ग है उसका संख्या एक, एक, दो और एक कितना हो गया, तीन हो गया। तो इस तरीके से हम लोग काउंट करेंगे छोटे छोटे संख्याओं में। जब बड़ा बड़ा संख्या होगा वहां पे कैसे निकालना है उसको ध्यान से समझिए। क्वेश्चन आप समझ चुके होंगे, हमें क्या बताना है इस क्वेश्चन में, दो सौ छप्पन को काटने वाली ऐसी कितनी संख्याएं हैं जो कि पूर्ण वर्ग है। तो जब भी ऐसा क्वेश्चन मिले तो तरीका यह है कि सबसे पहले इसको आप तोड़ लीजिए प्राइम नंबर में, जो भी नंबर दिया जाए उसको प्राइम नंबर यानी अभाज्य संख्या में तोड़िए। तो दो सौ छप्पन को दो से तोड़ेंगे कितना हो जाएगा, एक सौ होगा। फिर अगर दो से इसको तोड़िएगा तो चौंसठ हो जाएगा। फिर दो से तोड़िए, दो से तोड़ने का मतलब कि आधा होता जाएगा, बत्तीस हो जाएगा। फिर अगर आप इसको दो से तोड़ते हैं तो सोलह होगा। अगेन इसको दो से तोड़िए, कितना हो जाएगा? आठ। फिर से दो से तोड़ेंगे चार होगा और फिर से एक बार दो से इसको तोड़ेंगे तो दो हो जाएगा। ठीक है, अब इसको प्राइम नंबर में तोड़ने के बाद, प्राइम नंबर में तोड़ने का मतलब है कि यहाँ पे जो भी नंबर आना चाहिए सबका सब प्राइम आना चाहिए। अभाज्य संख्या, अभाज्य संख्या किसको बोलते हैं? जो संख्या स्वयं और एक के अलावा और किसी से न कटता हो। जैसे दो है, तीन है, पाँच है, सात है, सात सात और एक के अलावा और किसी से नहीं कटेगा। दो दो और एक के अलावा और किसी से नहीं कटता है, तो यह सब प्राइम नंबर है। अगर हम आपको कहें कि पंद्रह को प्राइम नंबर में तोड़िए तो पंद्रह के लिए क्या लिखिएगा आप? तीन गुना पाँच लिखिएगा। तीन भी प्राइम नंबर है, पाँच भी प्राइम नंबर है, ठीक है। तो उसी प्रकार से हमें क्या करना है, जो भी नंबर दिया जाए उसको प्राइम नंबर में तोड़ लेना है। और प्राइम नंबर में तोड़ने के बाद इसको अरेंज करिए। अरेंज करने का मतलब जो नंबर जितना बार आया है उसका पावर उतना। तो यहाँ केवल दो आया है, कितनी बार? एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, दो कुल मिला के आठ बार आया है। कितना बार आया है? दो कुल मिला के आठ बार आया है। कोई जरूरी नहीं है कि हर बार आपका एक ही नंबर आएगा, दो भी हो सकता है, तीन भी आ सकता है, चार मतलब पांच भी आ सकता है। अलग अलग नंबर का संयोजन भी आपका हो सकता है जो आगे के क्वेश्चन में मिलेगा। यहाँ पे क्या है, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ दो आया है, कितनी बार? आठ बार। अब यहां से कैसे पता लगाएंगे कि इसको काटने वाली कुल कितनी संख्याएं हैं जो पूर्ण वर्ग है? तो दो आठ बार आया है तो हम इसको शुरू करेंगे जीरो से। सबसे पहले लिखेंगे दो का पावर जीरो। अब जो है पावर जो है वह केवल सम रखिएगा, दो का पावर जीरो, फिर दो का पावर दो, फिर दो का पावर चार और आखिर में दो का पावर आठ। इसको कहाँ तक लिखना है? यहाँ देख लीजिए दो कितनी बार आया है, आठ बार, तो इसको अधिकतम हम आठ तक ही लिख सकते हैं। यहाँ दो के पावर आठ से पहले क्या लिखेंगे हम, दो का पावर लिखेंगे छः और उसके बाद दो का पावर क्या लिखेंगे, आठ लिखेंगे। यानी दो के पावर आठ तक आपको लिखना है। शुरू कहाँ से करना है, जीरो से। अब दो का पावर जीरो मतलब कितना हो जाएगा, दो का पावर जीरो का मतलब एक, किसी भी संख्या का पावर जीरो करने पर एक आता है। दो का पावर दो कहने का मतलब कितना हो जाएगा, दो का पावर दो कहने का मतलब चार। देखिए चार एक पूर्ण वर्ग संख्या आ गया। दो का पावर अगर आप चार रखते हैं तो सोलह आ जाएगा, सोलह एक पूर्ण वर्ग संख्या। यानी किसी भी नंबर का पावर आप इवन रखते हैं ना, सम संख्या रखते हैं, तब जो वैल्यू आएगा वह आपका पूर्ण वर्ग संख्या होगा। किसी भी नंबर का पावर सम संख्या दो चार छः आठ इस प्रकार से रखते हैं तो जो वैल्यू आएगा वह आपका क्या होगा, पूर्ण वर्ग संख्या। आप बोलोगे कि सर दो का पावर जीरो लिए, दो का पावर एक क्यों नहीं लिए, तो दो का पावर एक कितना होगा, दो हो जाएगा, जो कि पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है। दो का पावर तीन अगर लेते हैं तो कितना आ जाएगा, आठ आ जाएगा, जो कि पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है। तो इसी वजह से क्या करना है कि दो का पावर आठ आया है तो शुरुआत जीरो से करिए और उसके बाद दो दो के अंतर पर आगे बढ़िए।
यानी दो का पावर जीरो, फिर चार, फिर छः, फिर दो का पावर दो, फिर दो का पावर चार, फिर छः और फिर आठ। इसको कहाँ तक ले जाना है, जहाँ जितना यहाँ पे दो का वैल्यू आया आया हो क्वेश्चन में। अब इसको देख लीजिए कितना वैल्यू आ गया आपका, एक दो तीन चार पाँच, यानी हमारा आंसर इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा, पाँच दो सौ छप्पन को काटने वाली कुल मिला के पांच ऐसी संख्याएं हैं जो कि पूर्ण वर्ग है। आप बता भी सकते हैं कि कौन कौन, दो का पावर जीरो मतलब एक हो जाएगा, दो का पावर दो मतलब चार हो जाएगा, दो दो का पावर चार यानी सोलह, दो का पावर छः कितना हो जाएगा, चौंसठ हो जाएगा, दो का पावर आठ कितना हो जाएगा, एक सौ अट्ठाईस, सॉरी दो का पावर दो सौ आठ कितना हो जाएगा, दो का पावर आठ कितना हो जाएगा, दो सौ छप्पन। तो यह सभी नंबर है जो कि दो सौ छप्पन को काटेगा और दो सौ छप्पन को काटने के साथ साथ यह क्या है आपका पूर्ण वर्ग भी है। क्या है, यह आपका पूर्ण वर्ग भी है। अच्छा मान लीजिए कि क्वेश्चन को सोल्व अगर हम करते प्राइम नंबर में तोड़ते, इसके जगह कोई दूसरा नंबर आता और प्राइम नंबर में तोड़ते और तोड़ने के बाद दो का पावर पाँच आ जाता। दो का पावर पाँच किसको तोड़ने पे आएगा, बत्तीस को तोड़ने पे आएगा। तो बत्तीस को तोड़े तो दो का पावर पाँच आ गया। अब दो का पावर पाँच आने का मतलब है कि इसके इसको काटने वाली ऐसी कितनी संख्या जो पूर्ण वर्ग होगा, तो हम शुरुआत करेंगे एक तो दो का पावर जीरो, फिर दो का पावर दो और फिर दो का पावर चार, आगे दो का पावर छः, तो हम आगे नहीं बढ़ेंगे क्योंकि हमें पाँच तक ही लेना है, पाँच से आगे नहीं जाना है। तो जीरो लिए, दो लिए, चार लिए, पाँच तो ले नहीं सकते हैं, तो कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा। आप ऐसे भी निकाल के देख लीजिए, दो बत्तीस को काटने वाला नंबर कौन कौन है, तो बत्तीस को काटेगा एक, इसके अलावा दो, फिर आपका चार काटेगा इसको, फिर आठ इसको काट लेगा, फिर सोलह काटेगा और फिर खुद बत्तीस काटेगा। इसमें से पूर्ण वर्ग संख्या कौन कौन है, तो एक हो जाएगा आपका, चार होगा और सोलह होगा, यही तीनों नंबर है जो कि पूर्ण वर्ग है। तो एक दो कितना आ गया, तीन आ गया। यहाँ से भी हम लोग काउंट किए तो कितना आया, तीन आया। अगर मान लीजिए कि किसी भी नंबर को तोड़ने के बाद आता है आपका तीन का पावर सात, तो आप बता सकते हैं कि इसको काटने वाली कुल कितनी संख्या होगा जो पूर्ण वर्ग होगा। कोई भी नंबर है जिसको तोड़े तो तीन सात बार आया, इसका मतलब शुरू कहाँ से करेंगे, तीन का पावर जीरो, फिर तीन का पावर दो, फिर तीन का पावर चार, फिर तीन का पावर छः, ऐसा कितना नंबर आ गया, एक दो तीन चार। तो डायरेक्ट यहाँ से निकाल सकते हैं। जैसे हम इसको देखें हम निकाल सकते हैं एक तो तीन का पावर जीरो, फिर तीन का पावर दो, चार, छः, सात तक ही है, तो कुल मिला के कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा। उंगली पे काउंट करके आप निकाल सकते हैं। आगे बढ़िए, अगला क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ देखिए क्या है, सात सौ उनतीस के ऐसे कितने गुणनखंड है जो पूर्ण वर्ग है। इसका मतलब सात सौ उनतीस को काटने वाली ऐसी कितनी संख्या है जो पूर्ण वर्ग है। फिर से हम क्या करेंगे, सात सौ उनतीस को तोड़ेंगे अभाज्य संख्या में, प्राइम नंबर में तोड़िए। तीन से अगर इसको काटते हैं कितना हो जाएगा, तीन दूना छः होगा, एक तीन चौके बारह और तीन तिया नौ। फिर तीन से तोड़िएगा इसको, तीन अठे चौबीस, तीन एकम तीन हो जाएगा। फिर तीन से तोड़िएगा कितना हो जाएगा, सत्ताईस होगा।
फिर तीन से आप इसको तोड़ते हैं तो नौ और अगेन इसको तीन से तोड़िए कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा। देखिए जब आप इसको अरेंज करिएगा तो तीन कितनी बार आ जाएगा, तीन देखिए एक दो तीन चार पाँच छः, तीन कितनी बार, छः बार आया। इस वैल्यू को जब अरेंज किए यानी सात सौ उनतीस के लिए हम लिख सकते हैं तीन का पावर छः। अब तीन का पावर छः आने का मतलब है कि इसको काटने वाला पूर्ण वर्ग संख्या कौन कौन होगा, एक तो तीन का पावर जीरो, फिर तीन का पावर दो, फिर तीन का पावर चार और फिर तीन का पावर छः। मैक्सिमम हमको उतना ही लेना है जितना यहाँ पे पावर मिले। कितना नंबर हो गया, एक दो तीन चार। आंसर इस क्वेश्चन का विकल्प डी हो जाएगा। यानी सात सौ उनतीस को काटने वाली ऐसी संख्या जो कि पूर्ण वर्ग होगा वह कितना है, चार है। चार ऐसा नंबर है जो कि सात सौ उनतीस को काटेगा और वह क्या है आपका परफेक्ट स्क्वायर नंबर है। आगे बढ़ते हैं, अब इस क्वेश्चन में आइए। यहाँ क्या बोला है, 1800 के ऐसे कितने गुणनखंड है जो पूर्ण वर्ग है। यहाँ डिफरेंट क्वेश्चन है, थोड़ा ध्यान से समझिएगा। 1800, तो 1800 को पहले प्राइम नंबर में तोड़िए। जब आप इसको दो से तोड़िएगा तो आ जाएगा 900, फिर जब आप इसको दो से तोड़िएगा तो 450, फिर इसको दो से आप तोड़ लीजिए कितना हो जाएगा, 225 होगा। फिर यह नंबर तीन से कट रहा है तो तीन से काटिए, तीन सते इक्कीस, पचहत्तर हो जाएगा। फिर आप इसको तीन से तोड़ते हैं तो 25 होगा, और अगर आप अब इसको पाँच से तोड़िएगा तो कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। अरेंज कर लीजिए इस तरह से। पहले भी आप नंबर को तोड़े हैं, तोड़ने के बाद क्या करना है, अरेंज करना है। दो कितनी बार, तीन बार, तो दो तीन बार आया है तो दो का पावर हम लेंगे तीन गुना तीन कितनी बार, दो बार, तो तीन का पावर दो, और पाँच कितनी बार, पाँच दो बार, तो पाँच का पावर दो। यह किसके लिए लिख रहे हैं, यह लिख रहे हैं हम लोग 1800 के लिए। जब आप 1800 को प्राइम नंबर में तोड़िएगा, अभाज्य संख्या में तोड़िएगा, तो दो तीन बार आएगा, तीन दो बार आएगा और पाँच दो बार आएगा। अब गौर से एक बात समझिए, यहाँ पे थोड़ा ध्यान से समझिए। दो वाला जो है वह कितना ऐसा संख्या बनाएगा जो कि 1800 को काटेगा, वह पूर्ण वर्ग होगा। तो दो वाला एक तो बनाएगा दो का पावर जीरो और दूसरा दो का पावर दो, यानी यह दो नंबर बनाएगा जो कि आपका जो कि आपका पूर्ण वर्ग हो जाएगा। तीन का पावर दो है, यह कितना नंबर बनाएगा जो कि पूर्ण वर्ग होगा, तो तीन का पावर जीरो, तीन का पावर दो। पांच जो है वह ऐसा कितना नंबर बनाएगा जो कि पूर्ण वर्ग होगा, तो एक पांच का पावर जीरो और पांच का पावर दो यानी दो। अब क्या करना है कि इन सबको आपस में गुना कर देना है, दो दूना चार दूना आठ, यही आपके सवाल का जवाब होगा विकल्प ए। अब से पहले जो क्वेश्चन आ रहा था उसमें क्या मिला था, केवल एक ही प्राइम नंबर मिल रहा था, दो ही आपका सात बार, दो ही छह बार या तीन ही छह बार आया था। इस बार क्या है, अलग अलग नंबर है, दो है, तीन है, पाँच है। तो आप बताइए कि दो का पावर तीन अगर हम लिखते हैं तो यह कितना ऐसा नंबर बनाएगा जो कि पूर्ण वर्ग होगा। एक तो दो का पावर जीरो, दूसरा दो का पावर दो, यहीं तक रुक जाना है, दो नंबर बना लेगा। अगर हम आपसे कहें तीन का पावर दो आया है तो यह कितना ऐसा नंबर बनाएगा जो पूर्ण वर्ग होगा तो तीन का पावर ज़ीरो और तीन का पावर दो दो ऐसा नंबर बनाएगा। पाँच का स्क्वायर है, यह भी दो दो बनाएगा। फिर क्या करना है कि यह जितना नंबर, यह जितना नंबर और यह जितना नंबर आपका पूर्ण वर्ग बनाता है, इन सबको आपस में गुना कर लेना है। तो दो दूना चार दूना आठ, आंसर हमारा इस क्वेश्चन का आठ हो जाएगा। बहुत ईजिली आप अपने क्वेश्चन का आंसर निकाल सकते हैं इस मेथड की मदद से। आगे चलिए एक और क्वेश्चन यहाँ देखते हैं। 432 के ऐसे कितने गुणनखंड है जो कि पूर्ण वर्ग है? तो 432 को तोड़ लीजिए प्राइम नंबर में। जब आप इसको दो से तोड़िएगा तो दो और दो एक कम दो हो जाएगा और इधर 216 ना, फिर दो से इसको तोड़िएगा 108 हो जाएगा, फिर आप इसको दो से तोड़िएगा चौवन हो जाएगा, फिर दो से इसको तोड़ते हैं तो सत्ताईस होगा, फिर आप इसको अगर तीन से तोड़ते हैं तो कितना हो जाएगा नौ, और अगेन इसको तीन से तोड़ते हैं तो कितना होगा तीन होगा। अरेंज करिए दो चार बार तीन तीन बार, दो का पावर चार और तीन का पावर कितना, तीन का पावर तीन हम यहाँ पे लिख सकते हैं। दो चार बार, दो भी तीन बार आया है नहीं, दो भी कितनी बार आया है तीन बार, तो दो का पावर तीन और साथ ही साथ दो का पावर तीन और साथ ही साथ तीन भी कितनी बार, तीन बार, तीन का पावर तीन। यह किसके लिए लिख सकते हैं, यह हम लिखेंगे 432 को, 432 के लिए। 432 को जब हम तोड़ेंगे अभाज्य संख्या में तो दो तीन बार और तीन तीन बार आएगा। आप बताइए कि दो वाला जो है वह कितना ऐसा नंबर बना सकता है जो कि पूर्ण वर्ग होगा, तो एक दो का पावर जीरो, एक दो का पावर दो, यानी दो ऐसा नंबर बनाएगा जो कि पूर्ण वर्ग होगा। तीन वाला, तीन वाला भी दो ऐसा नंबर बनाएगा जो कि पूर्ण वर्ग होगा, एक तो तीन का पावर जीरो और एक तीन का पावर दो। तीन का पावर तीन तो ले नहीं सकते, तीन का पावर तीन तो सत्ताईस होता है। तो यह दो, यह दो, दोनों को गुना कर लीजिए, दो गुना दो कितना होगा चार, यानी 432 को काटने वाली ऐसी संख्याएं जो कि पूर्ण वर्ग होगा उसका संख्या कितना हो जाएगा चार। सवाल क्या है, 432 के कितने गुणनखंड पूर्ण वर्ग। गुणनखंड का मतलब होता है काटने वाली संख्या और पूर्ण वर्ग का मतलब वैसा नंबर जो स्वयं और एक के अलावा और किसी से नहीं कटे। तो मतलब क्वेश्चन का यह हो जाता है कि 432 को ऐसा कितना नंबर है काटने वाला जो कि पूर्ण वर्ग है, उसको सोल्व करेंगे कुछ इस तरीके से, इस ट्रिक को अप्लाई करेंगे और आसानी से अपने क्वेश्चन का आंसर निकालेंगे। बहुत ही ज़्यादा इस तरह का क्वेश्चन अभी देखने को मिल रहा है। उम्मीद करते हैं कि पूरा कॉन्सेप्ट आपको अच्छे से समझ में आया होगा। इस वीडियो में इतना ही। और हाँ, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए, इसके अलावा लाइक और शेयर करते रहिए। साथ ही साथ आप प्ले स्टोर से Maths Vatika 2.0 इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करके हमारे साथ हमारे जो पेड बैचेज चल रहा है उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में फिर से इसी टाइप के कुछ नए ट्रिक के साथ। Thank you, जय हिंद।